Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपको सलवार की कटिंग बताने वाली हूँ जिसके पार्ट में और बेल्ट में अस्तर लगेगा। तो ये मेरे पास सलवार का कपड़ा है और ये वाला इसके लिए अस्तर है। ये सलवार का कपड़ा हम नाप लेते हैं कि कितना है। सबसे पहले हम अस्तर को नापेंगे। ये अस्तर है एक मीटर, एक मीटर अस्तर है। सलवार का कपड़ा मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ कि सलवार का कपड़ा कितना है। सलवार का कपड़ा है ढाई मीटर। तो इस कपड़े से हम सलवार की कटिंग करेंगे और साथ में मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे सलवार हमारी पोंचों पर पड़ती है तो वो किस कारण से पड़ती है और उसे कैसे ठीक किया जाए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कर दीजिए एक लाइक और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन को जोर से दबा दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। कपड़े को हम इस तरीके से खोल लेंगे और इसको हम ऐसे पलट लेंगे। इस तरीके से हम लंबाई की तरफ कपड़े को पलट लेंगे। सलवार हमें साढ़े पैंतीस इंच रेडी करनी है तो इसमें हम पाँच इंच का बेल्ट ज्वाइंट करेंगे तो इसमें हम चार इंच कम salwar Ke Part की लंबाई लेंगे। salwar Ke Part की लंबाई लेंगे हम साढ़े इकतीस इंच, साढ़े इकतीस यहाँ से और साढ़े इकतीस यहाँ से। यहाँ से हम कपड़े को निकाल लेंगे। आप भी अपने सलवार की लंबाई जितनी भी है, तो जैसे जितनी भी लंबाई सलवार की है उससे हम चार इंच कम का ये पार्ट निकालेंगे। यहाँ से इसको कटिंग कर लेंगे। यहाँ से हम पोंचे का निशान लगाएंगे बंद साइड से। इस साइड से खुला है और इस साइड से बंद है। यहाँ से आपको जितना पोंचा रखना है, जैसे मुझे यहाँ पे साढ़े पाँच इंच का पोंचा रखना है तो साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाया और एक इंच हम यहाँ पे सिलाई मार्जिन निशान लगाएंगे। यहाँ पे हमने ये साढ़े छः इंच का निशान लगा लिया है पोंचे का। तो इस निशान को हम इस तरीके से तिरछा करेंगे और यहाँ पे हम इसमें निशान लगा लेंगे ऐसे। अब जैसे पार्ट की चौड़ाई ज़्यादा हो गई है तो यहाँ पे कलियाँ जुड़ेगी, ये कलियाँ यहाँ पे ज़्यादा ऊंची हो जाएगी, इसीलिए हम यहाँ पे कलियाँ ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे जैसे सलवार की लंबाई से दो इंच ऊपर, तो ये जैसे साढ़े तीन इंच का पोंचा बनेगा तो ये कली पोंचे में आ जाएगी। यहाँ पे हम सलवार की कली ज्वाइंट करेंगे तो हम यहाँ से इसको कटिंग कर लेंगे। यहाँ से हमने पार्ट की कटिंग कर ली है और यहाँ से भी इसको खोल लिया है। तो हमें नापना है कि हमें कली कितनी इंच की लगानी है, तो यहाँ से नापेंगे हम, यहाँ तक ये उनतीस इंच आता है तो हम उनतीस इंच की कली कटिंग करेंगे।
कली कटिंग करने से पहले हम बेल्ट कटिंग कर लेते हैं। तो बेल्ट कटिंग करेंगे हम साढ़े सात इंच का। यहाँ से हम बेल्ट कटिंग कर लेंगे साढ़े सात इंच का। बेल्ट आप अपने कमीज की हिप के हिसाब से बनाइए। अब हम बचे हुए कपड़े में से कली निकालेंगे। बाकी के बचे हुए कपड़े को इस तरीके से डबल कर लेंगे। यहाँ से हम इसका आसन लेंगे दस इंच। आप अपने हिसाब से अपनी सलवार का आसन लीजिए। यहाँ से मैंने दस इंच का आसन ले लिया है और यहाँ से भी मैं दस इंच का आसन ले लेती हूँ। इस निशान को और इस निशान को हम मिला लेंगे। इस तरीके से आप आसन के निशान को आसन के निशान से मिला लीजिए और यहाँ से कटिंग कीजिए। यहाँ से इन कलियों को अलग करेंगे। इन चारों कलियों को हम बराबर रखेंगे। इस तरीके से हम इन चारों कलियों को बराबर रख लेंगे। यहाँ से हमने ये आसन कटिंग कर लिया है और यहाँ से ये कली की लंबाई। अब हमें इसके साइड में पार्ट को लगाना है ऐसे। यहाँ पे हमें कलियाँ ज्वाइंट करनी है तो हम इसको यहाँ पे रखेंगे ऐसे। और ये एक्स्ट्रा कपड़ा जो ऊपर आता है कलियों में, इसको हम निकाल देंगे। इसको हम ऐसे तिरछा करके निकालेंगे थोड़ी दूर तक। ये पार्ट हो गए और ये वाली कली हो गई इस तरीके से। यहाँ तक ये तिरछी है और ऊपर से ये सीधी है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जैसे सलवार हमारी पोंचों पर पड़ती है तो यहाँ से जो लंबाई होती है वो हमारी सलवार की ज़्यादा हो जाती है और यहाँ पीछे से सलवार की लंबाई कम हो जाती है। तो यहाँ से हम एक इंच इस तरीके से निशान लगाएंगे। पार्ट के ऊपर हम एक इंच का निशान लगाएंगे यहाँ पे और इसको हम चार इंच की लंबाई में इस तरीके से तिरछा करके निकाल देंगे ऐसे।
एक इंच का कपड़ा आप इस तरीके से पार्ट से निकाल दीजिए तो आपकी सलवार पोंचों पे नहीं पड़ेगी। यहाँ से ये थोड़ी इस तरीके से हो जाएगी प्लेटों में, तो यहाँ पे पोंचे पे नहीं गिरेगी। इस तरीके से आप सलवार की कटिंग कीजिए। तो मैं इसका अस्तर कटिंग करके दिखा देती हूँ आपको। ये एक मीटर अस्तर है, तो मैंने इसको भी इस तरीके से डबल और दो बार डबल कर लिया है। इसकी चार तय हो गई है जैसे पार्ट की। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे। सलवार की लंबाई से हम इसको एक डेढ़ इंच ऊंचा रखेंगे यहाँ पे, और सेम इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे तो पोंचा बनेगा तो ये थोड़ा अस्तर ऊपर की साइड रह जाएगा, ये इसमें ज्वाइंट आप बाद में कर लेना, लेकिन ये पोंचे की सिलाई में नहीं देना है। और यहाँ से जो हमने ये तिरछी कटिंग की है तो ये कटिंग हम अस्तर की भी कर देते हैं पोंचे की साइड से। इस तरीके से आप पार्ट में अस्तर लगाइए। यहाँ से कम रह जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये चुनट में आ जाएगा। ये नीचे से पूरा हो जाता है यहाँ से, और ऊपर से कम रहता है तो ये कपड़ा चुनट में आ जाएगा। ये वाला अस्तर बचा है, इसको हम बेल्ट में लगा लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से हमने salwar Ke part में अस्तर लगाने वाली सलवार की कटिंग बताई है। ये वाली इसकी कलियां हैं और इसमें मैंने आपको बताया है कि आपकी सलवार पोंचों पे पड़ती है तो वो कभी नहीं पड़ेगी। इस तरीके से आप सलवार की कटिंग कीजिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।